दोस्तू इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़ हिमाइदार सवाल जो आपके जीमन बनाने में मदद करेगी और हर बीमारी से आपको छुटकारा मिलेगी और छुटकारा पाने के साथ साथ आप एक दूसरे को भी देखवाल कर सकते हैं तो चलिए वीडियो क को सुरू करते हैं सवाल नंबर एक लहसुन की चटनी खाने से क्या-क्या फाइदा मिलती है और कौन बीमारी नहीं होती है नहीं चानते है तो वीडियो को लैक्ट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जनकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तो इसका सही अंसर है गठिया की बीमारी नहीं होती है डार पीठ में दर्द नहीं होता है बुखार नहीं होता है सर्दी नहीं होता है जुकाम नहीं होता है लहसुन की चटनी खाने से जो लोग लहसुन का चटनी का सेवन करते हैं उनको तरह तरह सी यानि की हजारो ब मेसा पाने के लिए कि अच्छा-च्छा जनकारी आप लोग के पास में डायरिट मिलती रहे दूस्तो इसका सही अंसर है करेला का सबजी ज्यादा मतरा में खाना चाहिए क्यांकि करेला का सबजी खाने से बुखार ठीक हो जाता है और तरह-च्छा की आने वाला बिमारी नश्ठ हो जाती है क्या कि शरीर में जब कोई ट्रेबूल होता है तो करेला ज्यादा मतरा में खाना चाहिए वो हजारों बिमारी को से छुट कारा पाने के लिए काम करता है सवाल नमबर 3 गरीबी दूर करने के लिए क्या करना चाहिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आच्छा अच्छा जनकारी इस चैनल के माध्यम से मिलती है और हम ऐसा मिलेगी दोस्तों इसका सही अंसर है ज्यादा मात्रा में में मेहनत करना चाहिए और बच्चे को पढ़ाने से होता है कि बच्चा पढ़ा लिखा रहेगा तो कोई काम में उसको मल लगेदा और कोई काम को हरें डोस्तों इसलिए जरूर परहें कि सवाल नमबर चार दही खाने से क्या फाइदा मिलती है हम लोगों को दोस्तों नहीं चानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आच्छा जनकारी हमेशा पाने के लिए दिए दोस्तों दोस्तों इसका सई अंसर है बौशीड की बिमारी की नामों निसान तक दोस्तों मीटी जाती है दही खाने से दही में एक चमच्चुरन जो है आमले का डाल दें उसके बाद में सुबह के समय में खाएं और आखों की रूष्णी भी अच्छा रहती है सिहात अच्छा रहता है सवाल नमबर पांच दात दर्द करने लगे तो किया करना चाहिए दोस्तों नहीं जानते है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आच्छा जनकारी हमेसा पाने के लिए कि आप तक आच्छा जनकारी हमेसा मिलती रहे दोस्तों दूस्तु इसका सही अंसर है हल्दी डालकोल गरम दूध पीना चाहिए गरम दूध पीने से कोई परकार की दीकत नहीं होती है दूस्तु ऐसा ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब चरूर करें थैंकि दूस्तों बने रहें मसतने खुछा साल बना की दूस्तु अगर ﷺ घही हा हाए झास ओदेग नहीं होए तबस्तु यहाँ पर्छबर को कि अज़स्तु थर्द कॉас थर्या हुआ9 झास सब्सक्तु बना उना की प्रत्सम मुद इव